हेलो, वाट्स अप गाईज, मैं नेम स्विनोध बादू थापा और आप सभी का बहुत बहुत स्वात करना चाहूंगा मेरो अस्थम चनल थापर टेखनीकल पर बताना चाहूंगा गाईज आज पर बहुत ज्यादा आपको बताऊंगा यह जो वेबसाइट आप इसको फ्री म के साथ सेयर करना चाहते हो, यूनों कमपनी में जॉब पाने के लिए पोर्टफोलिय के नाम पे, तो अब आपको कोई ने कोई एक सर्वर तो चाहिए, जहां पर आप अपने वेबसाइट को होस्ट कर सको, ताकि दुनिया के कोने कोने से लोग उसको एक्सेस कर सके, ठीक है वाले में भी देखेंगे, आपको simply netlify.com पे आना है, simple ठीक है, अप sign up कीजे पहले, login कर लिजेगा, कोई sponsor वीडियो नहीं है, simply login कर लिजे, मैंनो already login किया हुआ है, तो आपको कुछ इस तरीके का interface दिखाई देगा, simple ठीक है, इतना ध्यान नहीं देना, we have a team overview, आपकी जितन and let me tell you guys, there are three options जिसके तुरू आप website को उस्ट कर सकते हो, in netlify, add new site पर कर आप click करते हो, we have a import an existing project, start from a template, या deploy manually, ठीक है, इस तरीके से add new site, but यहाँ पर आप देख सकते हो, want to deploy a new site without connecting to git, यह बहुत ही ज्यादा awesome है, मतलब आप simply drag and drop के तुरू भी यहाँ पर आप काम कर सकते हो ठीक है, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, सबसे best option यही है, जब आप इस तरीके से अपने dashboard पर आते हो, ठीक है, simply site पर click कीजे, want to deploy वाला यह जो particular option दिखता है, drag and drop पर आपको आना है, तो मैं यहाँ पर चलता हूँ, we have, alright, यहाँ पर, यह मेरा देखे professional website इस तरीके से है, इन सब को यह जो images.zip है, ठीक है, I think इसकी में जो कोई need ने delete कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, right click, मैं send to compress कर दे रहा हूँ, and यहाँ पर मैं लिखता हूँ, थापा, control and save, this is it, इसको मैं इस तरीके से कम कर दे रहा हूँ, अब यह जो particular section है, मैं यहाँ पर paste कर दे रहा हूँ, इतनी easily मैंने खाली यहाँ पर deploy कर दे, आप देख सकते हो, site has not yet been deployed, but यहाँ पर आप देख सकते हो कि वो upload हो रहा है, and यहाँ पर आप देख सकते हो कि guys, यह rotate हो रहा है, it means कि यह आपकी website को अभी deploy कर रहा है, and boom guys, see, आप time देखे, आप time देखे guys, यह just, you know, within 10 seconds म बिना कुछ correct, बिना है, you know, इधर का data लो, उधर का data लो, पहले zip format को unzip करो, फिर extract करो, इधर move करो, कुछ नहीं है, simple मेरा काम हो गया है, देखे, but there is one problem, and that is कि, यह क्या fantastic, hyphen, cell, kai, hyphen, अगर आप यह copy करके बोलोगे, किसी को भी, you know, इसको आप open करके देखो, उनको इधर वाला है, जो कि बहुत अच्छी बात है, but guys, there is a good news, and इसी बात पर एक लाइक बनता है, अभी तक subscribe नहीं किया, तो guys, please subscribe कर लिजे, पूरा website बनके खतम हो गया है, SEO में मैंने आपको 100% result लाके दिखा दिया, free में होस्ट करके भी मैंने आपको बता दिया, अब और क्या अच्छे, यह हो गया है, अब इसको as a portfolio आप use कीजे, सारे company में जब जब निकलता वेकेंसी, यह portfolio आप वहाँ पर add कर लीजे, लोग अपना resume add करेंगे, आप अपना website का link add कर देजे, वो बोलेंगे, वाओ यार, वंदत दामी है, मालब खत्रा बनाया, impression खत्रा आने वाला, मैं आपको एक चीज बताता हूँ, best part, यह मुझे नहीं पसंदा है, यह URL का नाम नहीं होना चीए, तो अब मैं क्या करूँ, देखो, it's super duper easy, आपको domain setting पे जाना पड़ेगा, by default आता है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो, add custom domain पे जब आप click करोगे, तो already आपको domain buy करन देखोंगा, then clients चाहे 100 हो, 1000 हो, मैं sub domain बनाके उनको अपना देखो, thapa online class.com, thapa portfolio.thapa online class.com, यह मेरा domain है, जिसमें thapa portfolio मेरा sub domain है, netlify भी वही कर रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हो, netlify.com, वो domain है, and this one is my sub domain, right, तो मैंने तो अपना खुद का सबर भाई कर लिया है, तो एक ह अगर आप खुद बता रहे हो, कि यह अच्छा होता, वो अच्छा होता, तो आप कुछ चीज का knowledge होना चाहिए, and वो चीज आप use करना चाहिए, तो समझरों में क्या बलो, अगर आप iPhone के बार में बता रहे हो, and आप Android mobile पकड़ के बैठे हो, तो लोग विलिप नहीं करेंग सिर्किसे थापा, वेबसाइट या थापा पोर्टफोलियो, और अगर आप देख सेकते हो, कि मैंने यहां पर इसा जो नाम था, साइट नेम उसको चेंज कर दिया है, ठीक है, and then आपको सिर्फ आप सेप पे क्लिक करना है, and boom guys, see, आप देख सेकते हो, कि मेरा जो डोमेन का नेम है, वो चेंज हो चुका है, now it's a portfolio thapa.netlify.app, तो I hope आपको पता चले होगा, simply आपको option पे चलना है, added site name, आपको जो नाम रखना आप रख सकते है, and then आपको save पे क्लिक कर देना है, तो अब आप देख सकते हो, चाहिए तो आप इस पे क्लिक कीज़े, and this is your default sub domain, and यहां पे आप देख सकते हो, we have our own, you know, link, basically URL, जिस पे अब आप क्लिक करोगे, that is portfolio, thapa.netlify.app, and so 3 to 1, and boom guys, see, देखिए कितना ज्यादा ज्यादा आप लग रहा है, and the best part इस पे जो कुछ भी हमने add के है, with the help of JavaScript, चाहिए वो हमारा लाइबरेरी ही क्यों ना हो, जब हमने swiper.js किया सब कुछ इस पे work करता है, ऐसा नहीं कि कुछ work नहीं कर रहा हूँ, even our contact form, हमारा यह जो Google का API है, portfolio section हमारा हो, सब कुछ एक दम perfect work कर रहा है, so guys, I really hope आपको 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 बहुत ज़्यादा पसंदा होगा, जहां मैंने आपको यह दिखा कि कि कितनी easily, with the help of Netlify, अब अपने website को, you know, आप live host कर सकते हो, ठीक है, and इसमें एक और awesome बात है कि guys, अगर आप यहाँ पे चलते हो, we have a forms, तो फिलाल तो मैंने आपको अलड़ी बता दिया कि आप free में forms कैसे upload कर सकते हो, कैसे use कर सकते हो, right, basically, यह हमारा जो form है, यह working form है, without any database, without any backend, हमारा यह जो form है, य मेरे Gmail पर आजाता है, but इनके suppose अगर आपने वो use नहीं किया होता, तो आप netlify के through भी यह जो form से free में use कर सकते हो, हाला कि दोनों में we have some limitation कि per day आप से भी इतना ही message को receive कर पाऊगा, else क्या होगा, कि फिर जो paid वाले जो version हो, तो कोई buy करेगा, यह जब free में ही आपको सब कर रहा होता है, so guys this is it, आज इस बीडियो के लितना है, hope आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आओगा, and कितना ज़्यादा simple था guys, you know netlify में अपने website को host करना, simply drag and drop, change the domain name, that's it, and साथे साथ guys, आप यह भी जरू comment करके नीचे मुझे बता आना, कि आपने जब host किया, तो आप आपने क्या नाम रखा, तो आप नीचे कमेंट कर दीजे, ताकि लोग उस पर विजिट करके देख सके, कि आपने किस तरकी से बनाया, and उसे तरकी से हमारे Discord server को भी जरू जोइन कर लिजेगा, क्योंकि सारा source code आपको यहाँ पर मिलने वाला है, so guys this is it, आज इस बीडियो के इतना ही, hope आपको विडियो पसंद आओगा, and बताना चाहूँगा guys, अब हमारा next target is 5 lakh subscribers, so अब भी तक अगर आपने subscribe ने क्या तो guys, please subscribe कर लिजेगा, right side में create color का bell icon एक घंटी दिखाए देगा, hit किजे, click किजे ताकि आप डेल एस awesome videos को मिस ना करे, so till then guys, thank you so much, take care. झाल